अब हम स्टार्ट करते हैं अपने नेक्स्ट सब टॉपिक के साथ, जिसका नाम है Reflex Arc. हमारी बॉडी में रिसेप्टर्स होते हैं, आपको पता है। यहाँ पर हम हीट रिसेप्टर्स का केस ले रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल वो रिसेप्टर्स हमारे हाथ की स्किन पर अटैच्ड हैं। रिसेप्टर्स करते क्या हैं? स्टिमुलस को रिसीव करते हैं। क्योंकि यहाँ पर हमने हीट रिसेप्टर्स का केस लिया है तो हमारा स्टिमुलस भी क्या होगा? हीट होगा। अब जो रिसेप्टर्स ने हीट को रिसीव किया है वो उसको लेकर जाएँगे स्पाइनल कॉर्ड तक, और किस चीज़ के थ्रू लेकर जाएँगे? वो लेकर जाएँगे सेंसरी न्यूरॉन के थ्रू। फिर स्पाइनल कॉर्ड से इंफॉर्मेशन कहाँ तक जाएगी? हमारे इफेक्टर तक जाएगी, मसल्स ऑफ द आर्म तक जाएगी, और उसको लेकर जाएगा हमारा मोटर न्यूरॉन। फिर हमारा रिस्पॉन्स जनरेट होगा, तो रिस्पॉन्स जनरेशन में क्या होगा? हम अपने हाथ को लिफ्ट कर लेंगे। तो हुआ क्या था कि हीट आई थी, हीट के साथ ये सारे फंक्शंस परफॉर्म हुए और हमने फौरन से अपने हाथ को हटा लिया। इतना कुछ कितनी जल्दी हो रहा है आप समझ पा रहे हो? बस आप किसी गर्म चीज को छूते हो, इतना कुछ होता है और फटाफट से आप अपना हाथ हटा लेते हो। तो ये एक पाथवे फॉलो हो रहा है। क्या पाथवे है? सबसे पहले है स्टिमुलस, स्टिमुलस के बाद आता है रिसेप्टर, उसको कौन लेकर जाता है? सेंसरी न्यूरॉन, Coordination कराता है हमारे स्पाइनल कॉर्ड के अंदर, वहां पर आपको रिले न्यूरॉन भी मिलता है। उसके बाद आता है मोटर न्यूरॉन तक, मोटर न्यूरॉन से जाता है इफेक्टर तक, और फिर एक रिस्पॉन्स जनरेट होता है। तो Reflex Arc क्या है? Reflex Arc एक्चुअली ये पाथवे है, जो पाथवे हमारा रिफ्लेक्स एक्शन फॉलो कर रहा है उसी को हमने Reflex Arc का नाम दिया है। तो डेफिनेशन वाइज हम कह सकते हैं that reflex arc is the pathway along which nerve impulse travel during reflex action. जो हमारा पाथवे है, जो हमारी नर्व इंपल्स है, वो ट्रैवल कर रही है उस पाथवे के थ्रू रिफ्लेक्स एक्शन को कंप्लीट करने के लिए, और इसी पाथवे को हम Reflex Arc बोलते हैं।